हेलो एवरीवन, आप सभी दोस्तों का स्वागत करते हैं एक और नई इंपॉर्टेंट वीडियो में। सो इस वीडियो में बात करने वाले हैं पहले दिन के समाप्ति के बाद committed cargo care IPO की डे वन की सब्सक्रिप्शन स्टेटस किस तरीके से कैसी आपको देखने को मिल रही है। ग्रे मार्केट प्रीमियम जिस तरीके की तेज़ी है उसके अकॉर्डिंग पहले दिन की डिमांड कैसी आपको लोगों को देखने को मिल रहा है। और देखा जाए तो इस ipo में आप लोगों को जो Valiant Laboratories IPO की जो आज के डेट में लिस्टिंग हुई है उस लिस्टिंग के बाद किस तरीके से कैसी आगे की रणनीति होनी चाहिए, क्या कुछ यहाँ पे आने वाले समय में कुछ अपॉर्चुनिटी बन रही है या नहीं, इनके बारे में इस वीडियो में हम लोग डिटेल्स में बात करेंगे। सो वीडियो को अंत देखिएगा और ऐसे ही daily IPO grey market premium और स्टॉक स्पेसिफिक अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही कमेंट सेक्शन में आपको टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, वहाँ जुड़ सकते हैं ताकि आपको टाइम टू टाइम छोटे मोटे अपडेट मिलते हैं। पहले यदि हम लोग बात करें Valiant Laboratories IPO के बारे में, तो Valiant Laboratories IPO की यदि हम लोग बात करते हैं तो जिस तरीके से इस कंपनी के ग्रे मार्केट प्रीमियम को हम लोगों ने कल लेट नाइट वाले वीडियो में, लिस्टिंग स्ट्रेटजी वाले वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि इसके ग्रे मार्केट प्रीमियम सेवनटीन परसेंट के प्रीमियम पे देखने को मिल रही थी। देखा जाए तो यहाँ पे पंद्रह परसेंट के प्रीमियम पे इस कंपनी की लिस्टिंग भी आज के डेट में होते हुए देखने को मिली है। और जो इस कंपनी की फाइव परसेंट के अपर सर्किट हम लोगों ने देखा था कि टी प्लस टू सेगमेंट में कंपनी लिस्ट होगी तो फाइव परसेंट अपर सर्किट और लोअर सर्किट लिमिट रहेगी, तो आज के डेट में फाइव परसेंट की अपर सर्किट के साथ क्लोजिंग होते हुए देखने को मिली है। जो आज के डेट में इस कंपनी की बेहतरीन लिस्टिंग गेन रही उसको कह सकते हैं कि बेहतरीन लिस्टिंग गेन आपको मिलते हुए देखने को मिली है, क्योंकि एक स्मॉल इशू साइज वाली कंपनी थी। यहाँ पर देखा जाए तो एक सौ चौवन करोड़ की टोटल इशू साइज ही इस कंपनी का मात्र देखने को मिला था, जिसमें से फिफ्टी परसेंट शेयर आपको क्यू आई बी को एलोकेट किया गया, देन पंद्रह परसेंट एच एन आई कैटेगरी को और दस परसेंट आपको रिटेलर्स सॉरी पैंतीस परसेंट आपको रिटेलर्स कैटेगरी को एलोकेट की गई थी शेयर। रेस्ट ऑफ देखा जाए तो इस ipo में यदि हम लोग बात करें तो इस कंपनी की जो इशू साइज स्मॉल रहने की वजह से इस कंपनी की जो लिस्टिंग है वो टी प्लस टू सेगमेंट में होते हुए देखने को मिला है, जिसका इम्पैक्ट किस तरीके से कैसी आपको देखने को मिली। तो पहले टी प्लस टू सेगमेंट में कोई भी कंपनी लिस्ट होती है तो उसकी अपर सर्किट लिमिट और लोअर सर्किट लिमिट फाइव, यहाँ पे टेन ट्रेडिंग डे में आपको फाइव परसेंट और लोअर और फाइव परसेंट अपर सर्किट और five percent lower circuit limit रहती है। उसके बाद इस कंपनी के लोअर सर्किट और अपर सर्किट लिमिट हट जाएगी और इस कंपनी के टी प्लस टू सेगमेंट में भी आपको बदलाव देखने को मिलेगी, क्योंकि टी प्लस टू सेगमेंट में देखा जाए तो आज के डेट में इस कंपनी के शेयर में ट्रेडिंग होते हुए नहीं देखने को मिला, यानी कि आज ही के डेट में इस कंपनी के शेयर को बाई करके आज ही के डेट में इस कंपनी के शेयर को सेल नहीं कर सकते थे। और साथ साथ टी प्लस टू सेगमेंट के यहाँ पर देखा जाए तो जो कल के डेट में ट्रेडिंग सेशन आती है उसमें आप लोगों को आज के डेट में शेयर को बाइंग करके कल के डेट में शेयर को सेल नहीं कर सकते, यानी कल आपके DEMAT ACCOUNT में शेयर को क्रेडिट की जाएगी और परसों यानी कि आप लोगों को देखा जाए तो दो दिन तो कल और परसों मार्केट क्लोज रहने वाली है, तो मंडे और ट्यूसडे यानी कि आपने यदि आज के डेट में इस कंपनी के शेयर को सेल बाई किया है तो ट्यूसडे को इस कंपनी के शेयर को सेल कर सकते हैं। तो इसके कारण से आप लोग को उतनी वोलेटाइल मूव और वोलेटाइल एक्शन इस कंपनी में देखने को नहीं मिलेगा, यानी कि सेफ प्लेइंग आपको गार्ड यहाँ पे आज के डेट में देखने को मिल रही है। वैसे भी इस कंपनी के रिगार्डिंग यदि हम लोग बात करें तो काफ़ी अच्छे लिस्टिंग आपको देते हुए देखने को मिल चुकी है। जिस तरीके की जैसी इस कंपनी ने लिस्टिंग दी है उसके अकॉर्डिंग अब आने वाले समय में जो लाइनअप में ipo है उन सभी ipo में अच्छे डिमांड देखने को मिलेगी, क्योंकि जिस तरीके से इस स्मॉल इशू साइज में रिस्पॉन्स देखने को मिला था, ओके ओके मीडियम रिस्पॉन्स देखने को मिली थी, ना ही आप लोगों को उतनी बढ़िया रिस्पॉन्स देखने को मिला था, ना ही उतनी आपको ख़राब रिस्पॉन्स देखने को मिली थी। इसके बावजूद भी इस कंपनी की लिस्टिंग अच्छी होते हुए देखने को मिली है और आज के डेट में अपर सर्किट भी लगते हुए देखने को मिला है। और हाल ही में जिन कंपनियों ने अच्छे लिस्टिंग गेन दी है या नहीं भी दी है, उन कंपनियों में तेज़ी देखी जा रही है। इसके कारण से भी आने वाले समय में कई सारे ipo जो लाइनअप में है उन सभी ipo में अच्छे डिमांड देखने को मिलेगी। वैसे आपकी क्या ओपिनियन है इस ipo के रिलेटेड, क्या आपने इस कंपनी के शेयर को बाई किया है या आज के डेट में सेल किया है? कमेंट्स करके मुझे जरूर बताइएगा। पर्सनली कल वाले वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि किस तरीके से अभी आपने यदि इस कंपनी के शेयर में एलोकेशन नहीं हुई है तो आपको अभी वेट एंड वॉच करनी चाहिए। कंपनी की टेक्निकल चार्ट पैटर्न्स कुछ फॉर्म होने दीजिए, देन यहाँ पे कुछ बाइंग अपॉर्चुनिटी बने तो वहाँ पे आप लोग को बाइंग करने की प्लानिंग करनी चाहिए। अभी देखा जाए तो पूरी तरीके से ऑपरेटिव ऑपरेटर ड्रिवन आपको रैली देखने को मिल रही है। बात करें हम लोग committed cargo care ipo के बारे में, तो committed cargo ipo के बारे में यदि हम लोग बात करते हैं तो सिक्स्थ ऑफ अक्टूबर से ipo ओपन हुई, यानी कि आज से ipo ओपन हुई है। आज इस ipo में पहले दिन था अप्लाई करने के लिए, कल मार्केट क्लोज रहने वाली है, परसों ही मार्केट क्लोज रहने वाली है। तो नेक्स्ट वीक नाइन्थ ऑफ अक्टूबर और टेंथ ऑफ अक्टूबर, इन दो डेट को इस मेन बोर्ड ipo में आप अप्लाई कर सकते हैं, या सॉरी एसएमई ipo में आप अप्लाई कर सकते हैं। तो इस एसएमई ipo के बारे में बात करें तो कंपनी की टेन रुपीज़ फेस वैल्यू है, प्राइस बैंड के अकॉर्डिंग सेवेंटी सेवन रुपीज़ जो कंपनी की कटअप प्राइस है, यानी कि फिक्स प्राइस रखी गई है, वही आप लोगों को सिलेक्ट करनी है। सोलह सौ equity of share minimum apply करते समय आपको एक लॉट सेलेक्ट करनी होगी। लगभग पच्चीस करोड़ की इशू साइज देखने को मिले और इस पच्चीस करोड़ की इशू साइज को यदि हम लोग देखते हैं तो पूरी तरीके से फ्रेश इशू है। और ये फ्रेश इशू की बात करें तो यहाँ पे पच्चीस करोड़ की इशू साइज में से फिफ्टी परसेंट शेयर आपको रिजर्व रखा गया है एच एन आई कैटेगरी के लिए, यानी कि एच एन आई को फिफ्टी परसेंट शेयर एलोकेट होते हुए देखने को मिलेगा और फिफ्टी परसेंट शेयर रिटेलर्स को एलोकेट होते हुए देखने को मिलेगी। फिक्स प्राइस इशू ipo है और N S E S M E पर एक कंपनी लिस्ट होते हुए देखने को मिल जाएगी। वैसे इस कंपनी के बारे में यदि हम लोग देखें तो यहाँ पे आने वाले समय में जो टेंटेटिव डेट है उसके अकॉर्डिंग कौन कौन सी डेट इंपॉर्टेंट है उसको यदि हम लोग देखते हैं तो पहली डेट की बात करें तो यहाँ पे समाप्त हो चुकी है। लगभग सिक्स ऑफ अक्टूबर के बारे में बारे में हम लोग बात करें तो यहाँ पे आप लोगों को यहाँ पर टेंथ ऑफ अक्टूबर की बात करें तो टेंथ ऑफ अक्टूबर यहाँ पे इस ipo की लास्ट क्लोजिंग डेट है। उसके बाद थर्टीन ऑफ अक्टूबर आपको अलॉटमेंट मिली या नहीं उसके बारे में इन्फॉर्मेशन मिलेगी। सिक्सटीन ऑफ अक्टूबर को नहीं मिलने पर पैसे रिफंड कर दिए जाएंगे। सेवनटीन ऑफ अक्टूबर को मिल जाने पर DEMAT ACCOUNT में शेयर को क्रेडिट किए जाएंगे और एटीन ऑफ अक्टूबर को कंपनी लिस्ट होते हुए देखने को मिल जाएगी। कहाँ पे? तो ये कंपनी N S C S M पर लिस्ट होते हुए देखने को मिलेगी। ऐसे इस ipo में देखा जाए तो मिनिमम एक लॉट या मैक्सिमम एक ही लॉट एक DEMAT ACCOUNT से अप्लाई कर सकते हैं। उसके लिए एक लाख तेईस हज़ार दो सौ आपके पास अमाउंट होनी चाहिए। देन इस ipo में एक लॉट अप्लाई कर सकते हैं। वैसे इस तरीके की एस एम ई ipo में अप्लाई करने के लिए या मेन बोर्ड ipo में अप्लाई करने के लिए आपके पास DEMAT ACCOUNT नहीं है तो कमेंट सेक्शन में इंडिया का टॉप ब्रोकरेज फर्म का लिंक दिया गया, वहाँ से फ्री में DEMAT ACCOUNT ओपन करवा सकते हैं और आने वाले बेहतरीन ipo में अप्लाई करके आप अपने अलॉटमेंट चांस को बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे यदि हम लोग बात करें तो committed cargo care ipo के बारे में बात करते हैं तो प्रमोटर्स की होल्डिंग प्री ipo से पहले 98% थी और अभी भी आपको 68.6 थ्री परसेंट की होल्डिंग आपको देखने को मिलेगी, जो कि एक अच्छी शेयर होल्डिंग्स पैटर्न्स इस कंपनी में अभी भी आपको देखने को मिले। पहले दिन की रिस्पांस की बात करें तो पहले दिन एच एन आई कैटेगरी की तरफ से उतना अच्छा रिस्पांस अभी तक देखने को नहीं मिली है। यहाँ पर देखा जाए तो पहले दिन की समाप्ति के बाद zero point seven eight times आपको एच एन आई कैटेगरी में IPO सब्सक्राइब होते हुए देखने को मिल रही है। लगभग देखा जाए तो पंद्रह लाख सैंतीस हज़ार इक्विटी ऑफ शेयर ऑफर किया गया, उसके अगेंस्ट में ग्यारह लाख पंचानवे हज़ार इक्विटी ऑफ शेयर के लिए ही बोली लगते हुए देखने को मिली। लगभग नाइन पॉइंट टू जीरो करोड़ की यहाँ पर बोली लगते हुए नॉन इंस्टीट्यूशनल बायर्स कैटेगरी में आपको एन आई आई कैटेगरी में यहाँ पर पैसे लगते हुए देखने को मिल रहा है। रिटेलर्स कैटेगरी की बात करें तो एग्रेसिवली इस IPO में पैसे रिटेलर्स कैटेगरी के द्वारा पहले दिन के समाप्ति के बाद देखने को मिल रहा है लगते हुए, क्योंकि रिटेलर्स कैटेगरी में IPO three point eight three times IPO subscribe हो चुकी है। लगभग यदि हम लोग बात करें तो चार गुना IPO सब्सक्रिप्शन फिगर दिखा रही है। पंद्रह लाख इक्विटी ऑफ शेयर के अगेंस्ट में देखा जाए तो अंठावन लाख छियासी हज़ार इक्विटी ऑफ शेयर की बोली लगते हुए देखने को मिल चुका है। अमाउंट्स के अकॉर्डिंग बात करें तो लगभग पैंतालीस करोड़ की बोली लगते हुए देखने को मिल चुकी है। ओवरऑल देखा जाए तो टोटल यदि हम लोग बात करें तो टू पॉइंट थ्री जीरो यहाँ पर two point three zero times ये IPO सब्सक्राइब होते हुए देखने को मिली। तीस लाख पचहत्तर हज़ार इक्विटी ऑफ शेयर की बोली के अगेंस्ट में आपको सत्तर लाख इक्यासी हज़ार करोड़ की बोली लगते हुए देखने को मिला इक्विटी ऑफ शेयर की। और यहाँ पे देखा जाए तो लगभग चौवन करोड़ की बोली लगते हुए देखने को मिल चुकी है। पहले दिन के रिस्पांस की बात करें तो ओके ओके रिस्पांस देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आपको एच एन आई कैटेगरी की तरफ से मंडे के दिन आपको अच्छे रिस्पांस देखने को मिलता है। ग्रे मार्केट प्रीमियम में अच्छे डिमांड देखने को मिलती है, मार्केट कंडीशन अच्छी रहेगी तो जाकर यहाँ पे ट्यूसडे को इस IPO अप्लाई करने की प्लानिंग की जा सकती है। इसके ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करें तो committed cargo care IPO के ग्रे मार्केट प्रीमियम थर्टी नाइन परसेंट के प्रीमियम पे कारोबार करे, यानी कि एक लाख तेईस हज़ार के इन्वेस्टमेंट अमाउंट पे यदि आपको अलॉटमेंट मिल जाती है तो पचास हज़ार तक की प्रॉफिट IPO बनाकर आज के GMP के अकॉर्डिंग दिखाते हुए देखने को मिल रही है। वैसे इसके रिलेटेड आप लोग को देखा जाए तो जिस तरीके की जो भी आप लोग को इन फ्यूचर डिमांड देखने को मिलेगी उसके रिगार्डिंग हम लोग बात करते रहेंगे। सो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा ताकि आप लोग को अपडेट मिल पाए। सो आई होप आपके लिए सारे इन्फॉर्मेशन यूजफुल है। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।